Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर चौरानवे है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा जा रहा है, ये याद रखना आपको बहुत जरूरी है। एंड दोस्तों, ये सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड डेली बेसिस पे एमसीक्यू प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन का सीरीज दिया जा रहा है, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि आज हमें भगवत गीता की नहीं बल्कि फुटबॉल मैदान की आवश्यकता है, यह कथन किसने कहा है? तो यह कथन कहा है स्वामी विवेकानंद जी ने। एंड दोस्तों, एक और प्रसिद्ध परिभाषा है, रेसिव ने कहा है कि यह शरीर का ठोस गठन ही है जो मन का सही और निश्चित संचालन करता है। ठीक है, यह शरीर का ठोस गठन ही है जो मन का सही और निश्चित संचालन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पहला अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कब आयोजित किया गया? तो कब किया गया? उन्नीस सौ बावन में। ठीक है, उन्नीस सौ बावन में पहला अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 24 नवंबर से 1 फरवरी के मध्य मुंबई में आयोजित किया गया। ठीक है, अब इसका वार्षिक महोत्सव गोवा में आयोजित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पोर्ट्स म्यूजियम अवस्थित है। ठीक है, स्पोर्ट्स म्यूजियम अवस्थित है, कहाँ पे अवस्थित है? यह अवस्थित है पटियाला में। जैसा कि दोस्तों नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान को ही स्पोर्ट्स म्यूजियम, म्यूजियम कहा जाता है। जैसा कि उन्नीस सौ इकसठ में पटियाला में स्थापित राष्ट्रीय खेल संस्थान यानी एनआईएस का नाम परिवर्तित करके वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में एनएसएनआईएस यानी कि नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कर दिया गया। यह एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान है। यह भारतीय खेल प्राधिकरण यानी SAI sports authority of India का शैक्षणिक संस्थान है। इसे स्पोर्ट्स संग्रहालय यानी कि स्पोर्ट्स म्यूजियम भी कहा जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रिपल जंप आरंभ हुआ था, कहाँ आरंभ हुआ था? यह पंद्रहवीं शताब्दी में जर्मनी में आरंभ हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? संयुक्त राष्ट्र का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? 10 जनवरी 1946 को इसका प्रथम अधिवेशन हुआ था। लेकिन दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना कब हुआ था? तो 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का स्थापना हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों की संख्या है, वर्तमान में कितना है संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्यों की संख्या? जैसे कि यह एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुआ। और दोस्तों जब इसकी स्थापना हुआ था तो इसकी सदस्य संख्या इक्यावन थी और वर्तमान में इसकी सदस्य संख्या है एक सौ तिरानवे, ठीक है, एक सौ तिरानवे देशों की सदस्य संख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएनओ महासंघ की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? यूएनओ यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी संयुक्त राष्ट्र महासंघ की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो विजय लक्ष्मी पंडित थी। यानी 18 अगस्त 1900 को जन्मी विजय लक्ष्मी पंडित ने भारत की स्वतंत्रता आंदोलन में अपना अमूल्य योगदान दिया था और इन्हें वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष बनने का गौरव प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? जैसा कि आप सबको पता होगा, बर्फ पर हॉकी यानी कि आइस हॉकी कनाडा का राष्ट्रीय खेल है, यानी यह शीतकालीन राष्ट्रीय खेल है। एंड एक है लैक्रोस जो गर्मियों में होने वाला खेल है कनाडा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। यानी कि दोस्तों एड्स एक एचआईवी वायरस द्वारा फैलने वाला रोग है जिसका पूरा नाम होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। यह रोग मुख्यतः संक्रमित रुधिराधान एवं असुरक्षित यौन संबंधों के कारण एंड गर्भवती माता में उसके बच्चे में हो सकता है। विश्व एड्स दिवस प्रतिवर्ष एक दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे पुराना खेल समाचार पत्र कौन सा है? तो कौन सा है सबसे पुराना खेल समाचार पत्र? गजेट डेलो स्पोर्ट, ठीक है, गजेट डेलो स्पोर्ट यह विश्व का सबसे पुराना खेल समाचार पत्र है विश्व का। यह सर्वप्रथम 3 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को प्रकाशित हुआ था, जो प्रथम ओलंपिक खेलों को कवर किया जा किया था, ठीक है। जैसा कि दोस्तों एक और क्वेश्चन पूछता है कि भारत में सर्वप्रथम किस समाचार पत्र द्वारा खेल समाचार पत्रों को प्रकाशित किया गया? तो पायनियर पत्रिका द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस अनर्थकारी घटना को क्या कहा जाता है जो विशेष रूप से वह जो अचानक होता है और उसके कारण जीवन की अधिक हानि, नाश या कठिनाई होता है, जैसे कि बाढ़, हवाई जहाज दुर्घटना या व्यापार या विफलता, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं? आपदा कहते हैं। जैसा कि आपदा दो प्रकार का होता है, एक प्राकृतिक, एक कृत्रिम यानी कि मानव निर्मित। प्राकृतिक में बाढ़, भूकंप, सुनामी, चक्रवात ये सब आएंगे। मानव निर्मित में रासायनिक आपदा जैसे कि भोपाल गैस रिसाव हुआ था वो, ठीक है, फुकुशिमा विकिरण, प्रदूषण, दुर्घटना इत्यादि।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकृति में नाइट्रोजन गैस की कितने प्रतिशत होती है? तो कितने प्रतिशत नाइट्रोजन गैस होता है दोस्तों वातावरण में? अठहत्तर परसेंट, ठीक है, अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन होता है। दोस्तों जानने वाली बात यह है कि जो पौधे होते हैं वो वायुमंडलीय नाइट्रोजन का प्रयोग नहीं करते हैं। वह पौधे जो है वो मृदा से नाइट्रेट के रूप में अपनी जड़ों द्वारा नाइट्रोजन को अवशोषित करते हैं, ठीक है, नाइट्रेट के रूप में। देखिए ऑक्सीजन जो है वायुमंडल में इक्कीस परसेंट है एंड जो कार्बन डाइऑक्साइड है जीरो दशमलव जीरो चार परसेंट है, ठीक है, जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का अध्यक्ष बनने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो कौन था? डॉक्टर नागेंद्र सिंह, ठीक है, डॉक्टर नागेंद्र सिंह अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का अध्यक्ष बनने वाले ये प्रथम भारतीय थे। और वर्तमान में यह फ्रांस के रोनी अब्राहम इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लास्ट चाइल्ड पुस्तक के लेखक कौन है? तो लास्ट चाइल्ड पुस्तक के लेखक कौन है? मुल्क राज आनंद है। कौन है? मुल्क राज आनंद। नेक्स्ट है, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? जैसा कि आप सबको पता है, बेसबॉल अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है, ठीक है। नेक्स्ट है, अंग्रेजों को कौन से गेम और स्पोर्ट्स का आरंभक माना जाता है? तो अंग्रेजों ने कौन से दो खेलों का आरंभक माना जाता है? फुटबॉल और क्रिकेट, इस दोनों को अंग्रेजों ने आरंभ किया। एंड दोस्तों इंग्लैंड इंग्लैंड के जब डब्ल्यू जी ग्रेस को क्रिकेट का पिता कहा जाता है। क्रिकेट क्रिकेट का पिता किसे कहा जाता है? डब्ल्यू जी ग्रेस को, इंग्लैंड के हैं। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ के यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन संघ के सुरक्षा परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो पंद्रह होती है। पांच स्थायी सदस्य होते हैं एंड दस अस्थायी सदस्य होते हैं। पांच स्थायी सदस्य में चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन, अमेरिका है, ठीक है। और अस्थायी जो सदस्य होते हैं उसका निर्वाचन दो वर्षों हेतु संयुक्त राष्ट्र महासंघ द्वारा किया जाता है, दो वर्षों हेतु, ठीक है। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ के बजट में सर्वाधिक योगदान देने वाला राष्ट्र है, तो कौन सा राष्ट्र है? अमेरिका, ठीक है। यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के बजट के सदस्य बजट में इसके सदस्य राष्ट्रों द्वारा योगदान किया जाता है। इसके बजट में प्रायः संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का विशेष योगदान है सर्वाधिक, और कुल बजट का लगभग एक चौथाई होता है इसका योगदान, ठीक है।
नेक्स्ट है, विश्व में शतरंज के खेल का नियंत्रण करने वाला निकाय या संस्था है, कौन सा है? FIDE. Option number B correct होगा, फीडे, यानी कि फेडरेशन इंटरनेशनल डी चेस, यानी इसको वर्ल्ड चेस फेडरेशन भी कहा जा सकता है। इसकी स्थापना 20 जुलाई 1924 को फ्रांस की राजधानी पेरिस में किया गया, जिसे अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी ने वर्ष 1999 में एक अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स फेडरेशन के रूप में मान्यता दी। अब यह युवाओं, महिलाओं और वरिष्ठ वर्ग आदि समूहों के लिए 40 से अधिक प्रकार की शतरंज प्रतियोगिताएं कराने वाली विश्व की एक बड़ी स्पोर्ट्स संस्था बन चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा खेल खेल मंत्रालय द्वारा शुरू किए गए नवीनतम वर्गीकरण में उच्च प्राथमिकता श्रेणी में शामिल नहीं किया गया है? तो कौन नहीं शामिल किया गया है? योग, टेनिस, तीरंदाजी, बैडमिंटन, ये सब शामिल किया गया है। जैसा कि दोस्तों खेल मंत्रालय द्वारा 23 मार्च 2015 को जारी किए गए नवीनतम वर्गीकरण में उच्च प्राथमिकता वाले खेलों के अंतर्गत एथलेटिक्स, टेनिस, कुश्ती, भारोत्तोलन, बैडमिंटन, तीरंदाजी, हॉकी, शूटिंग तथा बॉक्सिंग आदि को शामिल किया गया है, बट योग को शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी की स्थापना वर्ष क्या है, कब की गई थी? यानी NADA, national anti doping agency की स्थापना कब की गई थी? 2005 में, ठीक है, 2005 में, यानी 24 नवंबर 2005 को नेशनल एंटी डोपिंग की स्थापना किया गया था, ठीक है। एंड दोस्तों जैसे कि इसकी मुख्यालय नई दिल्ली में है नाडा की, इसका मोटो है प्ले फेयर, ठीक है। एंड दोस्तों एक है वाडा, यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, उसकी स्थापना कब हुआ था? 10 नवंबर 1999 को वर्ल्ड एंटी डोपिंग की स्थापना हुआ था, जिसका कहाँ पे हुआ था? स्विट्जरलैंड के लुसाने शहर में, और जिसका मुख्यालय जो है वाडा का कनाडा मॉन्ट्रियल शहर में है। अब वर्तमान अध्यक्ष हैं विटोल्ड बांका वाडा के। एंड दोस्तों नाडा के चेयरमैन जो होते हैं वो मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स इंडिया, जो खेल मंत्रालय के मंत्री होते हैं वही होते हैं, ठीक है। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खिलाड़ियों द्वारा प्रयोग किए गए नारकोटिक्स के विभिन्न प्रकार जो कि ओपियम तथा पॉपी प्लांट से तैयार किए जाते हैं, वास्तव में उनके लिए किस रूप में कारगर सिद्ध होते हैं? तो ये नारकोटिक्स किसके रूप में कारगर सिद्ध होते हैं दोस्तों? यह दर्द विरोधी दवा के रूप में कारगर सिद्ध होते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। जैसे कि दोस्तों डोपिंग के बारे में मैं पूरी डिटेल में बताया हूँ, तीन चार वीडियो तीन चार पार्ट में करके पूरा डोपिंग के बारे में जानना है तो आप डोपिंग के सभी वीडियोज को देख लीजिए, फिर दोबारा आपको डोपिंग पढ़ने की किसी भी चैनल से जरूरत नहीं पड़ेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब खिलाड़ी एक ही समय पर विभिन्न प्रकार की स्टेरॉइड्स का सेवन करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? यानी कि एक ही समय पर कोई खिलाड़ी विभिन्न प्रकार के स्टेरॉइड्स का प्रयोग करता है तो उसे हम स्टेकिंग बोलते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। क्या बोलते हैं? स्टेकिंग। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एंड दोस्तों यदि आप विस्तृत तैयारी करना चाहते हैं, एक एक पार्ट का तैयारी करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे बने रहिए, सभी पार्ट आपको मिलेंगे। अभी दोस्तों आपका anatomy and physiology and health and जितने भी डिजीज हैं, रोग हैं, उन सबका वीडियोज बनाना अभी बटा बचा है। उन सभी टॉपिक पर मैं स्टेप बाय स्टेप वीडियो लाऊंगी, तो आप बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। एंड दोस्तों डेली बेसिस पे आपको तैयारी करना पड़ेगा, तभी कोई भी एग्जाम्स क्वालिफाई होगा, क्योंकि आज के दौर में बहुत ही बड़ा कंपटीशन का दौर बढ़ता जा रहा है और सीट बहुत कम निकलता है। उसके लिए आपको डेली बेसिस पे तैयारी करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।